अनकेडमी लेर्निंग इसे आप डाउन्लोड कर लीजिए अपने आयूस और एंडोइड वर्जिन दोनों में ही अवेलेबल है यह तो इसे डाउन्लोड कर लीजिए और आज करेंट अफेस पर बीस्ट एक जो लेसन है वो पबलिश हुआ है यह जो नीचे आपको लिंक दिख कल संडे था गया तो था आपके सरजी को ठीकर ने खुद घरा वो क्या आगया में वहां से अजी ठीक है तो आपका पहला जो कॉश्चन है पहला कोश्चन है आपका विज इस नोट अफेक्टर ओफ मोटिवेशन इन में से कौन सा ओप्शन जो है वो मोटिवेशन का इसके में है फॉर्थ और यही इसका सही अंसर है जो प्रेक्टिस है वो मोटिवेशन का फेक्टर नहीं आप किसे को कितना भी प्रेक्टिस कर वालो उससे उसे motivation नहीं मिलती है, हाँ ठीक है उसकी चीज़े improve हो सकते हैं लेकिन motivation नहीं मिलेगी उसे, बाकि जो बचा है prize, मतलब इनाम incentive, मतलब कोई भी प्रोट साहन के लिए कोई भी चीज़ देना, या फिर praise, उसकी प्रशिंसा करना, इन सभी से motivation मिलता है, इन सब चीज़ों को पाने के लिए बच्चे जोना काम करते हैं, ठीक नेक्स कोशन देखते हैं, नेक्स कोशन है आपका, इन में से वो कौन सा option है, जो आप test prepare करते समय, जो blueprint आप बनाते हैं, मतलब कोई भी आपको परिक्षन करना है, उसका आप एक blueprint तयार करते हैं, कि किस तरीके से वो test conduct होना तो उस समय आप इन options में से किस पर विचार नहीं करेंगे, ठीक हैं, आपको बताना है, इन में से किस पर विचार नहीं करेंगे, options हैं, topic पर विचार नहीं करोगे, या फिर instructional objective, मतलब दिशा निर देश जो भी आपके उप्देश्चे हैं, उस पर आप नहीं करोगे विचार या फिर question किस प्रकार के होने चाहिए मतलब forms of questions पर विचार नहीं करोगे या फिर last उस परिक्षा के लिए तैयार करने के लिए बच्चों को कितने समय तक मतलब section दिया गया था इन में से किस option पर आप विचार नहीं करोगे options सुनने के बाद समझने के बाद ही इसका answer दे fourth की majority clear majority है और यही इसका सही answer है अब third क्यों नहीं होगा वो भी एक बर बता देते हैं आपको देखो किसी भी परिक्षन के लिए आप किसी भी प्रकार के प्रशनों का उप्योग कर सकते हैं पूछने के लिए लेकिन आपको यह भूलना पड़ता है कि वो topic करवाने के लिए कितना समय दिया गया था क्योंकि किसी भी चीज़ का प्रिक्षन करने का मतलब है कि क्या उसे पूरे तरीके से आ गया है वो आप जैसे मर्जी चेक करो आपको यह नहीं देखना कि कम देर के लिए पढ़ाया गया था तो इसी टेस्स लेना है जादा देर के लिए पढ़ाया गया था तो difficult test लेना है ऐसा कुछ नहीं होता है ठीक है next देखते है next है इन में से which is different from other three with respect to fine motor movements मतलब यह कि उतकरिष्ट motor movements मतलब इन में से आपको बताना है कि मैं तीन ओप्शन दूँगा आपको तीन ओप्शन समें बताना है आपको कि कौन सा इन में से जो है वो अलग है एक दूसरी से अगर आप compare करोगे तो options है आपके पास dot joining मतलब बिंदों को मिलाना handwriting मतलब लेख लिखना या फिर fruits और vegetables को separate करना इन में से वो कौन सा option है जो एक fine motor moment का सही जवाब नहीं है इसका answer जो है वो third ही है मतलब आप किसी भी चीज़ को separation मतलब दो से दो थोड़ी बहुत भिनने चीज़ों को जब आप अलग कर रहे हैं तो वो fine motor का part नहीं है fine motor moment का part नहीं है बाकी जो भी आप करते हैं आप dots को join करते हैं या फिर handwriting आप कर रहे हैं तो वो सब जो है fine motor parts का ही एक हिस्सा है ठीक है next question है what type of evaluation identifies learning deficiency and difficulties of the learner मतलब आधी गम करता के आधी गम में जो कमिया है या फिर जो मुश्किले हैं उनको evaluate उनका मुल्यांकन करने के लिए इन में से किसकी सहायता लोगे options है आपके पास summative evaluation मतलब योगातमक मुल्यांकन continuous मतलब निरंतर मुल्यांकन या फिर diagnostic मतलब निदानातमक मुल्यांकन इन में से किसका सहारा लोगे ठीक है वैसे third third और second मिला कर कह रहे हैं भई सब नहीं देखो इसमें diagnostic कही होगी निदानातमक कही होगी आपको पैचान करनी ही पड़ी नहीं कोई बात नहीं है अगर मेरी तरफ से भी बफ़ेंगे तो थोड़ा बहुत adjust करो और आपके तरफ से है तो मैं तो करी रहाँ ठीक next question देखते है जो बच्चों का nature जो होता है वो किस type का होता है options आपके पास imitative मतलब अनुकरनातमक या फिर constructive या फिर imaginative और last है destructive इन में से वो कौन सा type है जो मतलब बच्चों का nature जिसे आप मानते हो आजी नमस्ते सभी को जो लेट आए हैं उनको भी नमस्ते आज क्लास को ज़्यादा extend नहीं करेंगे बई बस थोड़ा सा और एक आदा question और देख लेंगे जी first third third को उनसा बोला अपने imaginative मतलब कल्पना शील या कल्पना तमक नहीं third नहीं इसका जो answer है first की majority है और इसका answer first ही है मतलब अनुकरना तमक जो है nature होता है बच्चों का जैसा वो देखेंगे वैसा वो करेंगे वैसा वो सीखेंगे वैसा ही वो implement करेंगे अपनी life में तो इस वज़े से बच्चों के सामने जितना जादा आपको उनको improve करना है खुद उसी तरीके से behave करो जैसा उन्हें आप बनाना चाहते हो सबसे आसान तरीका है इसलिए ये question था कि अगर आप अपने बच्चों को ideal citizen बनाना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको खुद ideally behave करना पड़ेगा मतलब एक आदर्श इंसान आपको खुद बनना पड़ेगा उनके सामने तब ही जो बच्चे होंगे वो आपकी तरह behave करेंगे रियक्ट करेंगे ठीक नेक्स कोशन है IQ स्कोर्स आर जनरली डैश को रेलेटिड विद अकेडमिक परफॉमेंसे IQ लेवल को अकेडमिक परफॉमेंसे किस तरीके से रेलेट किया जाता है मतलब एक बच्चे का IQ लेवल कम है या जादा है उसको किस तरीके से आप जोड़ कर देखोगे अकेडमिक मतलब पढ़ाई लिखाई की उसकी शम्ताई हिसाब से तो इसके options है बहुत कम मतलब महतवर रखता है या बहुत जादा महतवर रखता है या फिर ठीक है ना इसका दोनों का आपस में कोई connection नहीं इन तीनों options में से कौन सा option इसके लिए suitable है हाँ जी second second कौन सा था भई highly ठीक है किसी ने first बोला लेकिन जादा तर लोगों ने second answer दिया है आँ जी देखो वैसे तो हमेशे majority सही नहीं होती लेकिन इस बार majority सही है बहुत ज़्यादा relate करता है जिस बच्चे का जितना ज़्यादा IQ लेवल है उसके लिए जो academic performance देना है वो उतना ही ज़्यादा आसान हो जाता है ठीक है आँ जी उसके लिए उतना ही आसान होता है वो उतना ही चीजों को जल्दी ग्रैप कर पाता है मतलब सीख पाता है समझ पाता है easily मतलब बहुती सुल्जे हुए तरीके से वो बिठा लेता अपने दिमाग में और जिसने अपने दिमाग में बिठा लिया है वो उसे तरीके फिर performance भी दे सकता है ठीक है नेक्स देखते हैं नेक्स्ट कुशिन है आपके लिए एक कोई भी स्टूडेंट है उसकी क्रोनोलोजिकल एज और उसकी मेंटल एज दोनों ही साथ वर्ष है तो आपको उसका IQ लेवल बताना है कि उसका IQ लेवल नॉर्मल है या बिलो नॉर्मल है या फिर नॉर्मल से ज़्यादा है मतलब उसकी मानसिक आयू और उसकी शारिरिक आयू दोनों ही जो है वो साथ वर्ष है तो आपको बताना है कि जो उसका IQ लेवल है वो नॉर्मल है या नॉर्मल से कम है या नॉर्मल से ज़्यादा है है जी नॉर्मल इस वज़े से आज की गलास यहीं रोक देते हैं बाकि लाइव में सिर्विस ले आया था ताकि आप लोगों को वीड ना करना पड़े काफी आप में से ऐसे हैं जो वट्सअप ग्रूप पर हैं और उन्हें मैं अपडेट कर देता हूं लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे हैं जो ग्रूप में नहीं है तो उन्हें अपडेट करना फ़ड़ा सा मुश्किल हो जाता है तो जो नहीं है उनके लिए मैं वट्सअप नंबर बता देता हूं वट्सअप नंबर है इसे कम्प्लीट आप सेव करेंगे तक इसी समय इसी टाइम मिलते हैं और आज के लिए इतना ही फिलाल गुड़नाइट अपना भी दियान रखो और मैं तो कोशिश करता ही हूं दियान रखने के अपना तो ठीक तरीके से तैयारी कर देरो और देखो कोई कुछ भी बोलता है लेकिने इतना तो मत बोलो गई ठीक है आजी चलो गुड़नाइट टेक केर और पढ़ाई अपनी जारी रखे ठीक से